नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे Groundnut में लगने वाले प्रमुख pest के बारे में। Groundnut में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण pest आक्रमणकारी होती हैं, आइए उसके बारे में जानें। तो आप देख सकते हैं Groundnut में महत्वपूर्ण आक्रमणकारी pest में aphid, leaf hopper, thrips, red hairy caterpillar, leaf miner, tobacco caterpillar, gram pod borer, pod borer earwig, pod bug, termites एवं White Grub महत्वपूर्ण तौर पर आक्रमणकारी होती है। इनमें से हम आज हम इस वीडियो में जानेंगे Red Hairy Caterpillar एवं White Grub के बारे में विस्तार पूर्वक से। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले Red Hairy Caterpillar के बारे में। Red Hairy Caterpillar जिसका साइंटिफिक नेम एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा है, इसकी ऑर्डर लेपिडोप्टेरा है, फैमिली आर्किटिडी है। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन ओरिएंटल एरिया में है पूरा वर्ल्ड का, मतलब ओरिएंटल एरिया मतलब साउथ ईस्ट एशिया एरिया में है। ये सीरियस pest होता है रेनफेड कंडीशन में, पल्सेज में इन राजस्थान क्षेत्र में, और Groundnut में ये सीरियस pest होता है साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, साउदर्न इंडिया में। अब जो, जो एम, एमसेक्टा है, इसकी दो स्पीसीज पाई जाती है, एक एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा और एक एमसेक्टा मूरी। तो एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा है वो जो साउथ इंडिया में प्रीडोमिनेंट होती हैं। उसी तरह जो एम, एमसेक्टा मूरी है वो नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया में, कंट्री में ये प्रीडोमिनेंट होती है। अब इसका जो सीजनल आउटब्रेक होता है वो लार्जली डिपेंड करता है क्लाइमेटिक कंडीशन पे और लोकल agriculture प्रैक्टिसेस पे। अब इसका होस्टेंस क्या है, तो Groundnut के अलावा maize, sorghum, green gram, sesame, pearl millet, finger millet, sunhemp, castor, cotton, ये सब में भी इसका आक्रमण देखा गया है। तो चलिए इसके बायोनॉमिक्स लाइफ साइकिल के बारे में जानें। तो जो एडल्ट होता है वो मीडियम साइज का मोथ होता है, और, और जो जब हेवी रेन रिसिप्ट होता है तो जब सोइंग के वन मंथ लेटर में जो वाइट मोथ होती है वो इमर्ज होती है सोयल से और एग ले करती है, लगभग 600 से 700 एग ले करती है अंडर सरफेस ऑफ लीव्स पे। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि इस तरह से अंडर सरफेस ऑफ लीव्स में कितना सारा एग लेके है, नंबर्स ऑफ लीव्स एग लेकी है। अब जो है, जो इसके बाद जो एक पीरियड होता है वो 2 से 3 दिन का होता है, और जो एग हैच होने के बाद जो अर्ली लार्वा होता है वो टाइनी ग्रीनिश कलर का होता है Caterpillar, और लीव्स पे ग्रीगेरियसली फेड करता है, मतलब ये ग्रुपिंग में फेड करता है, समूह बना के फेड करता है। और जो फुल ग्रोन लार्वा होता है उसका वो 5 सेंटीमीटर लंबाई का होता है और उसमें रेडिश ब्राउन हेयर्स पूरे बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह से रेड हेयर्स प्रेजेंट है।
अब जो लार्वल पीरियड है वो 40 से 50 दिन का होता है। और जब फिर लार्वल, जब लेटर लार्वल स्टेज होते हैं, फुल मैच्योर लार्वल ग्रोथ हो जाता है, उसके बाद क्या होता है कि जब शावर मतलब रेनफॉल रिसीव होता है तो जो लार्वा होता है वो प्यूपेशन के लिए चला जाता है 10 से 20 सेंटीमीटर सॉइल डेप्थ में अर्दन सेल में, या फिर प्यूपेशन होता है फील्ड बंड पे, खेत के मेड़ पे प्यूपेशन होता है, या फिर शेडी एरियाज में प्यूपेशन होता है। अब जो प्यूपेशन का डायपोज होता है वो लगभग नेक्स्ट ईयर तक होता है, एक साल का होता है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि एक जनरेशन कंप्लीट होने में लगभग एक साल होता है, लगता है। तो ये ये यूनिवोल्टाइन नेचर की है। तो एडल्ट एग ले करती है, एक से लार्वा, लार्वा से प्यूपा और प्यूपा से एडल्ट, ये पूरा लाइफ साइकिल कंप्लीट होने में एक साल लग जाता है और इसलिए इसे यूनिवोल्टाइन नेचर का कहते हैं। अब इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है, तो डैमेजिंग सिम्टम चलिए जानते हैं। तो जो, जो लार्वा है वो फीड करती है, ग्रीग्रेसियली फीड करती है under surface of tender leaf पे। जो लीफ का अंडर सरफेस होता है उसमें फीड करती है, और जो अपर एपिडर्मल लेयर होता है उसको मतलब उस पर उसको डैमेज नहीं पहुंचाती है अर्ली स्टेज में। फिर जब लेटर स्टेज आता है तो फिर वो पूरे वोल लीफ पार्ट पे फिर फीड करने लगती है विगरसली, और पूरे स्टेम में भी फीड करती है, और एक फील्ड से दूसरे फील्ड में ये मतलब ट्रांसफ़र होती है। अब जो होता है, जो सीवियरली अफेक्टेड फील्ड होता है वो कैसा दिखाई देता है, ऐसा दिखाई देता है जैसे कि कोई केटल ग्रेज किया हुआ है, ग्रेजिंग किया हुआ जैसा केटल के द्वारा जो ग्रेज किया करने के बाद जो फील्ड दिखाई देता है उस तरह से फील्ड दिखाई दे, मतलब ग्रेजिंग किया हुआ जैसा दिखाई देता है। और इससे क्या होता है कि टोटल लॉस ऑफ पॉड हो जाता है, पॉड का लॉस हो जाता है। और मैंने आपको बताया कि इसका host sorghum, cotton, finger millet, pulses, cowpea में भी है। तो अब देखते हैं इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे। तो हम लोग मैनेजमेंट के लिए क्या करेंगे, इंटरक्रॉप करेंगे रेड ग्राम और काउपी का। फिर क्योंकि प्यूपेशन सॉइल में होता है तो समर प्लाविंग करेंगे। फिर हम लोग लाइट ट्रैप का यूज़ करेंगे या फिर बोन फायर का यूज़ करेंगे जब ऑनसेट ऑफ रेन हो जाए, और सोइंग के हम लोग चार सप्ताह बाद ये हम लोग बोन फायर या लाइट ट्रैप का यूज़ करते हैं ताकि मोत कील हो सके। अब जो हम लोग क्या करेंगे कि डिस्ट्रॉय करेंगे एक मास को और कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय कर देंगे। फिर हम लोग ट्रेंच, डिग आउट ट्रेंच मतलब गड्ढा खोदेंगे। गड्ढा खोदने से क्या होगा कि जो भी माइग्रेशन ऑफ Caterpillar वो अवॉइड होगा और वो फंस जाएंगे। अब जिस तरह हम लोग हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा में हम लोग यूज़ कर रहे थे न्यूक्लियर पॉलीहेड्रोसिस वायरस का, उसी तरह यहाँ भी हम लोग न्यूक्लियर पॉलीहेड्रोसिस वायरस का यूज़ करेंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम लोग इंसेक्टिसाइड्स का भी यूज़ करेंगे।
इस तरह से हम लोग Red Hairy Caterpillar का मैनेजमेंट करते हैं। अब चलिए हम जाने White Grub के बारे में विस्तार पूर्वक। तो White Grub का साइंटिफिक नेम होता है होलोट्रिकिया कोसानग्यूनिया। अब इसका ऑर्डर कोलियोप्टेरा है और इसकी फैमिली मेलालोनथिडी है। अब इसका होस्ट रेंज Groundnut के अलावा roots of guava, sugar cane, coconut, arecanut, tobacco, potato और बहुत सारे ऑयल सीड्स में, पल्सेज में और वेजिटेबल क्रॉप में देखा गया है। अब इसका बायोनोमिक्स क्या है, इसका लाइफ साइकिल क्या है? तो जो एडल्ट होता है वो डार्क ब्राउन कलर का होता है, बीटल्स होता है वो जो कि सोइल में हाइड रहता है और सोइल में ही एग ले करती है। और जो एग ले होता है वो कितना एग ले करती है तो ट्वेंटी टू एट्टी एग ले करती है। जो कि एग होता है वो राउंडिस वाई राउंडिस होता है और क्लस्टर में एग ले करती है। एक पीरियड नौ से ग्यारह दिन का होता है और ग्रब जो होता है वाइट और ट्रांसलूसेंट कलर का होता है, आप पिक्चर में देख सकते हैं। और प्यूपेशन कहाँ होता है तो सोइल में होता है। और pupation until the following year, मतलब नेक्स्ट ईयर तक प्यूपेशन होते रहता में ही रहता है प्यूपल स्टेज में। अब एडल्ट बीटल क्या होता है, वो इमर्ज कब करता है तो फर्स्ट मानसून शावर में इमर्ज करता है। इस तरह लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है। अब इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है तो वो चलिए हम देखें। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये एडल्ट बीटल ब्राउन कलर का है, ये यंग ग्रब है और ये मैच्योर ग्रब है। इस तरह से आप White Grub की पहचान कर सकते हैं। अब इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है तो इससे क्या होता है कि जो प्लांट का ग्रोथ रिटार्ड हो जाता है, प्लांट विल्ट कर जाता है और रूट्स क्या हो जाता है कि पार्शली और फुली ईटन अप होते हैं, मतलब White Grub होता है वो फीड करता है रूट्स पे और उससे क्या होता है प्लांट विल्ट विल्टिंग होता है, विल्टिंग ऑफ प्लांट या, या प्लांट मर जाती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं पिक्चर में पेचेस में विल्टिंग हुआ है। उसके बाद जो ये आप देख सकते हैं कि किस तरह रूट में इन इन्फेस्टेशन हुआ है White Grub का, आप पिक्चर में देख सकते हैं। अब हम इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे तो चलिए इसका मैनेजमेंट किस तरह से करेंगे। तो चूँकि ये सोयल में होता है तो हम लोग डीप प्लाविंग करेंगे, फिर हम लोग क्रॉप रोटेशन राइस के साथ करेंगे, फिर हम लोग क्योंकि इनएडिक्वेट सॉइल मॉइस्चर में White Grub का आक्रमण ज़्यादा देखा गया है तो हम लोग एडिक्वेट इरिगेशन प्रोवाइड करेंगे। फिर हम लोग लाइट ट्रैप या बोन फायर का यूज़ करेंगे ताकि जो भी मोथ है, नहीं सॉरी बीटल जो है, एडल्ट बीटल है, वो अट्रैक्ट हो जाए और किल कर सके उसको हम लोग, जो कि समर शावर होता है स्टार्टिंग में, क्योंकि ये मानसून के दौरान ही फर्स्ट मानसून जब शावर होता है तब एडल्ट इमर्ज होती है। तो इस टाइम हम लोग अगर लाइट ट्रैप या बॉन फायर का यूज़ करेंगे तो वो इजीली ट्रैप हो जाएगी और अट्रैक्ट होकर किल हो जाएगी। ज़रूरत पड़ने पे जब हम लोग सॉइल में प्लाविंग करते हैं सोइंग के द्वारा लास्ट प्लाविंग करते हैं, तब हम लोग मेलेथियोन या कार्बोलाइल कार्बोलाइल डस्ट का यूज़ करेंगे 25 केजी पर हेक्टेयर का। फिर इसी हम लोग एप्लीकेशन को 40 दिन 40 डेज आफ्टर सोइंग, फिर जब हम लोग अर्थिंग अप करेंगे सोइल का, तब फिर इसको फिर से हम लोग दोहराएंगे, रिपीट करेंगे। इस तरह से हम लोग White Grub का मैनेजमेंट कर सकते हैं। हमने इस वीडियो में जाना Red Hairy Caterpillar के बारे में एवं वाइट केटर White Grub के बारे में विस्तार पूर्वक। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ आएंगे। धन्यवाद।